Hello students, I am Harshita Rathore और मैं आप सबका HN ADHYAYAN पे स्वागत करती हूँ। I hope सब लोग अच्छे होंगे, सब लोग बहुत अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। सिर्फ 10-15 दिन ही बचे हुए हैं दिसंबर के एग्जाम के लिए, तो लगे रहो, बस मेहनत करते रहो, ठीक है। और I hope कि सब लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर भी रहे होंगे, मेहनत कर भी रहे होंगे, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको logical reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स बताने वाली हूँ, जिनसे जून वाले एग्जाम में, जो भी जून वाला एग्जाम हुआ था उसमें डेफिनेटली क्वेश्चन आए ही थे। मैंने अभी जून के एग्जाम जो हुआ था आपका, उसके सारे पेपर्स को एनालाइज किया तो मैंने देखा कि ये जो टॉपिक है ये तो मोस्टली हर शिफ्ट में पूछे ही गए हैं, और कभी-कभी तो ऐसा हुआ है कि जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ सिर्फ उन्हीं टॉपिक से आपके लिए क्वेश्चन बन के आया है। तो उन सभी टॉपिक्स को जिनसे क्वेश्चन बन के आया है वो मैं इस वीडियो के अंदर आपसे शेयर करने वाली हूँ। अगर आपने logical reasoning में इतने टॉपिक्स को भी पढ़ लिया ना तो काफ़ी ज़्यादा इनफ हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट हो जाएगा आपके लिए और काफ़ी हेल्पफुल होगा आपको ये दिसंबर के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो 10-15 दिन बचे हुए हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, आप उन पर ज़्यादा फोकस करोगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे, बजाय कि आप शुरू से लगे हुए हो सबको वापस से पढ़ाई करने के, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है अब हमको उन पर ज़्यादा स्ट्रेस करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको logical reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मैंने अभी देखा है जून के एग्जाम में आपसे स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। आपसे एक क्वेश्चन स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन से हर शिफ्ट के अंदर आया है। आप चाहे किसी भी शिफ्ट का पेपर उठा के देख लेना। I hope अभी तक आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उनको सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया होगा। आपने जून के पेपर्स को भी अगर देखा होगा तो स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन से आपका एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में मोस्टली ही बना है, ठीक है। फिर आपका एक क्वेश्चन बना है फैलेसीज से, जो भी आपकी वेस्टर्न लॉजिक की फैलेसीज है उनसे भी आपका एक क्वेश्चन आया ही है, और किसी किसी शिफ्ट में तो दो दो क्वेश्चन भी आपके फैलेसी से पूछे गए हैं। फैलेसीज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा ईजी है, टफ बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ईजी है। हाँ, अगर आप पहली बार पढ़ोगे तो हो सकता है आपको थोड़ा टफ लगे, लेकिन अगर आप दूसरी या तीसरी बार पढ़ लोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगी। मैंने भी फैलेसीज की क्लासेस चलाई थी, मैंने 10 वीडियोज़ करवाई थी फैलेसीज की, जिसमें मैंने 10 अलग अलग तरीके की फैलेसीज को बताया था। यूट्यूब पे हमारी वो सारी वीडियोस अवेलेबल है, आप वहाँ से भी सारी फैलेसीज की वीडियोस को देख के और फैलेसीज को रिवाइज कर सकते हो। वो क्विक शॉर्ट एंड है ना क्रिस्प वीडियोज़ है, ठीक है। तो आपसे एक क्वेश्चन फैलेसीज का बना ही था एग्जाम के अंदर। फिर एक क्वेश्चन आपका लॉजिकली इक्विवेलेंट वाले क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, यानी कि आपको कोई स्टेटमेंट दी हुई थी, आपको कहा था कि आपको इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि इस स्टेटमेंट का लॉजिकली इक्विवेलेंट क्या होगा। आपने देखा होगा, अगर आपने क्वेश्चन को सॉल्व करा होगा तो लॉजिकली इक्विवेलेंट बनाने वाले क्वेश्चन भी आपसे पूछे गए थे logical reasoning के अंदर।
फिर इंडियन लॉजिक से भी आपका हर शिफ्ट में मोस्टली क्वेश्चन बना ही था, चाहे वो अनुमान से लेकर हो, चाहे वो प्रमाण हो या फिर वो आपका हेत्वाभास हो। तो इंडियन लॉजिक से और हेत्वाभास से भी आपके logical reasoning में क्वेश्चन पूछे ही गए हैं। ये पाँच छह कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे मोस्टली हर शिफ्ट में आपका क्वेश्चन बना ही है और कुछ तो ऐसी शिफ्ट हुई है जिसमें सिर्फ पाँच क्वेश्चन आए हैं और पाँचों क्वेश्चन सिर्फ इन पाँच topic से ही आ गए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट topic है आपके logical reasoning के लिए। आप सिर्फ इनको भी अच्छे से पढ़ लोगे ना तो बहुत आपके लिए हेल्पफुल हो जाएंगे ये सारे टॉपिक्स भी, और आपके तीन से चार क्वेश्चन इन topic से ही सही हो जाएंगे logical reasoning के, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि इन सभी टॉपिक्स के अंदर आपको पढ़ना क्या है या फिर क्या इसका ओवरव्यू क्या है, ब्रीफ क्या है, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन की, तो स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में आपको पढ़ना है, आपको कुछ है ना स्टेटमेंट्स दी हुई होती है, आपको दिया होता है सब अल्टरनेशन है ना, कॉन्ट्रेरी, सब कॉन्ट्रेरी, कॉन्ट्राडिक्शन, ऐसे आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी, स्टेटमेंट दी हुई होती है, आपको वो पहचाननी होती है कि भाई कौन सी टाइप की स्टेटमेंट कौन सी दी हुई है, ये ए टाइप की है, ई की है, आई की है या फिर ओ टाइप की स्टेटमेंट है। आपको इन चारों टाइप की स्टेटमेंट को वहाँ पे पहचानना होता है। ये होता है स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में। इसमें कुछ रूल्स लगे हुए होते हैं कि भाई ए टाइप की स्टेटमेंट कैसी होगी, आई टाइप की कैसी होगी, अगर ए टाइप की ट्रू होगी तो फिर आई टाइप की क्या होगी, ओ टाइप की क्या होगी। कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो आपको पढ़नी होती है स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन के अंदर, ठीक है। मैंने यूट्यूब पे एक logical reasoning की पूरी मैराथन क्लास भी करवाई है जिसके अंदर मैंने ये सारी चीज़ें अच्छे से बताई है आपको, ठीक है। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो जाके देख लेना, आपका स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन का जो कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट देखनी होती है कि कौन से टाइप की स्टेटमेंट आपसे पूछी गई है, ए टाइप की है, ई टाइप की है, आई टाइप की है या फिर ओ टाइप की स्टेटमेंट है, ठीक है। दूसरा topic मैंने आपको बताया है फैलेसीज वाला। फैलेसीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी है ना शॉर्ट एंड क्रिस्प के अंदर मैंने ये सारी वीडियोस करवाई है, यूट्यूब पे अवेलेबल है सारी वीडियोस, आप वहाँ पे चेकआउट भी कर सकते हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग फैलेसीज है, आपको काफ़ी सारी फैलेसीज दी हुई है आपके सिलेबस के अंदर, लेकिन मैंने कुछ दस बारह ऐसी फैलेसीज करवाई है जो कि मोस्टली आपको हर क्वेश्चन में देखने को मिलेगी या फिर आपको हर क्वेश्चन के ऑप्शन में वो सारी फैलेसीज के नाम देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको कोई फैलेसी नहीं भी आती है ना, अगर आपने दस पंद्रह फैलेसीज पढ़ ली है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिनसे हर बार क्वेश्चन आता है या फिर उनको ऑप्शन के अंदर पूछा जाता है, तो अगर आपने वो दस पंद्रह फैलेसीज भी पढ़ ली है तो आप एलिमिनेट करके भी उसका आंसर निकाल सकते हो। अगर आपको फैलेसी प्रॉपरली एग्जैक्ट फैलेसी नहीं पता है तो आप ऑप्शंस को देख के एलिमिनेट करके भी उसका आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो मैंने दस बारह फैलेसीज आपको करवाई है यूट्यूब के ऊपर, आप वहां से वीडियोस को चेकआउट कर लेना, ठीक है। फैलेसीज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हाँ, हर एक फैलेसी के आपको एटलीस्ट दो नाम तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। जितने भी नाम आपको फैलेसीज के देखने को मिले आप सबको अपने नोट्स के अंदर ऐड ऑन कर लेना, क्योंकि बच्चों ने मेरे से पूछा है कि मैम फैलेसी के अलग अलग नाम से क्वेश्चन दिए जाते हैं हमसे, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो वो कंफ्यूजन इसीलिए होता है क्योंकि आप सिर्फ एक ही नाम को पढ़ के चले जाते हो। अब उस फैलेसी का दूसरा नाम होता है तो एनटीए घुमाने के लिए वो दूसरे नाम से क्वेश्चन पूछ लेता है। आपको पता होता है कि वो फैलेसी क्या है, लेकिन क्योंकि आपको वो दूसरा नाम नहीं पता है इसलिए वो क्वेश्चन आपका गलत हो जाता है। तो फैलेसीज के जितने भी नाम हैं आप उन सभी नामों को याद कर लेना, ठीक है।
मोस्टली एक या दो नाम आपको हर फैलेसी के देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट topic मैंने आपको बताया है लॉजिकली इक्विवेलेंट वाली स्टेटमेंट का। आपसे एक क्वेश्चन दिया हुआ होता है और आपको नीचे चार ऑप्शंस दिए होते हैं। आपसे पूछा जाता है कि आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा इस ऊपर वाली स्टेटमेंट का लॉजिकली इक्विवेलेंट स्टेटमेंट है, वो आपसे पूछी होती है। अब लॉजिकली इक्विवेलेंट क्या होता है? लॉजिकली इक्विवेलेंट यानी कि आपको बताना है कि चारों ऑप्शन में से ऊपर वाली स्टेटमेंट को लेकर इक्वल कौन सी स्टेटमेंट है। अगर ऊपर वाली स्टेटमेंट आपकी ए टाइप की है तो आपको चारों ऑप्शन में भी यही देखना है कि ए टाइप की स्टेटमेंट कौन सी है। अगर आपसे क्वेश्चन में ओ टाइप की स्टेटमेंट पूछी है तो आपको चारों ऑप्शन में भी ओ टाइप की स्टेटमेंट को ही ढूंढना है। ये होता है लॉजिकली इक्विवेलेंट, यानी कि आप चाहे कान ऐसे पकड़ो चाहे वैसे पकड़ो उसका मतलब वही निकले, ठीक है। चाहे आप स्टेटमेंट को इस तरीके से बोलो चाहे आप उस तरीके से बोलो, उसका मतलब सेम हो, इक्वल हो, ये होता है लॉजिकली इक्विवेलेंट, ठीक है। इसमें बच्चे थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें भी थोड़े बहुत रूल्स एंड रेगुलेशन है जो आपको पढ़ने होंगे, ठीक है। एक आपका क्वेश्चन है, मैंने बताया आपको इंडियन लॉजिक से topic है ना। इंडियन लॉजिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बच्चों को टफ लगता है, लेकिन ये भी मैंने अब हमारी जो मैराथन वाली क्लास है उसके अंदर इंडियन लॉजिक को भी मैंने अच्छे से करवाया है। इंडियन लॉजिक के अंदर आपके प्रमाण आते हैं, प्रमाण छः टाइप्स के होते हैं, आपको सारे टाइप्स मैंने बताए हुए हैं। अनुमान आते हैं, अनुमान के कुछ टाइप्स है, कुछ स्टेप्स ऑफ अनुमान है, व्याप्ति है, व्याप्ति के कुछ टाइप्स होते हैं। फिर आपका हेत्वाभास आता है, हेत्वाभास में आपसे टोटल पांच टाइप्स ऑफ हेत्वाभास दिए हुए हैं और उन पांचों टाइप के भी फिर अलग अलग नाम है। तो अगेन आपको जितने भी जो जो नाम दिए हुए हैं, दो दो नाम है, तीन तीन नाम है, जितने भी हैं, आपको सबको ही पढ़ना है, सबको ही याद रखना है, ठीक है। ये आपका इंडियन लॉजिक से क्वेश्चन बनता है। और हेत्वाभास आपको पांच हेत्वाभास दिए हुए हैं और किसी किसी हेत्वाभास में उसके सब टाइप्स भी दिए हुए हैं, तो आपको वो सब टाइप्स को भी देखना है, क्योंकि आजकल क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट पूछने पूछने लगा है एनटीए, तो आपसे सब टाइप से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा ओवरव्यू है logical reasoning में कि आपको क्या क्या पढ़ना है, किस किस topic के अंदर भी आपको क्या क्या पढ़ना है, वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो ये आपको पूरा अगर आप इतना भी कर लेते हो logical reasoning के अंदर तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा, ठीक है। और मोस्टली क्वेश्चन जो है वो इन्हीं topic में से आते हैं, यही मोस्ट इंपॉर्टेंट topic है आपके logical reasoning के, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर देना, कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताया करो कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है या फिर नहीं लग रही है। अगर आपके कोई भी सजेशंस है तो वो भी आप मेरे को सेंड कर दिया करो कमेंट बॉक्स के अंदर, मैं ज़रूर उन सभी है ना सजेशंस के ऊपर काम करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी, ठीक है। Thank you.